ग्राम चोसला में दबंगों ने रास्ते पर कब्जा कर लिया था, जिससे किसान अपने खेत भी नहीं जा पा रहे थे। हालांकि जिला प्रशासन ने दबंगों से इस रास्ते को खाली करवा लिया है। भाजपा नेता शंकरलाल अहिरवार ने इस मामले को जिला प्रभारी मंत्री जगदीश देवड़ा के सामने रखा था। किसानों ने भी आंदोलन करने की चेतावनी दी थी। दरअसल विधायक से जुड़े दबंगों ने इस रास्ते पर कब्जा कर रखा था। विधानसभा क्षेत्र घट्टिया के ग्राम चोसला में कुछ दबंगों व कांग्रेस विधायक से जुड़े लोगों ने किसानों का रास्ता रोक रखा था, जिसे राजस्व विभाग घट्टिया व पुलिस बल के साथ अतिक्रमण हटाया गया। इस रास्ते पर करीब 80 से 90 किसानों के निकलने का रास्ता था। किसान अपनी बोवनी भी नहीं कर पा रहे थे, ट्रैक्टर भी नहीं निकाल सकते थे, बड़ी परेशानी से गुजरना पड़ता था। ग्रामीण जनों ने काफी मेहनत व आंदोलन किया, अनुविभागीय अधिकारी को ज्ञापन दिया। वित्त एवं प्रभारी मंत्री जगदीश देवड़ा ने इस विषय में आदेश दिए थे।
अस्सी नब्बे किसानों का रास्ता था और उस मार्ग के अंदर माननीय विधायक जी के कुछ रिलेटिव समाज के लोग थे, इन्हें कहीं श्रेय मिला हुआ था विधायक जी का, और उस कारण वो दबंगता से वो लोग हट नहीं पा रहे थे। लगा विगत एक महीने से लोग परेशान थे चोसले के। फिर हमारे जो ज़िले के पदाधिकारी है हमारे उमर साहब, वो दुर्गा शंकर चौहान, ये सब लोग लगे थे, लेकिन अधिकारी कहीं ना कहीं दब रहे थे। फिर एक बार तहसीलदार साहब मौखिक गए भी थे वहाँ पर, लोगों ने डरा धमका के भगा दिया। फिर विधायक जी को पता चला शायद, तो वो अधिकारी साइलेंट हो गए। तब मुझे इस मैदान में आना पड़ा और मैंने ज्ञापन दिया और उसमें बातचीत की और माननीय हमारे देवड़ा जी का, प्रभारी मंत्री जी का बहुत सहयोग रहा और अधिकारी वहाँ के टीआई विक्रम जी, वहाँ के एसडीएम विनोद जी दुबे और तहसीलदार साहब अपने कनासी जी, इन सब ने मिलकर सहयोग किया। और कल मीटिंग हुई थी हमारी, उसमें तय हुआ था कि कल पुलिस बल के साथ में हम जाएंगे और अतिक्रमण हटाया जाएगा।